हम चारों हिस्से घूम रहे हैं।
सुप्रभात, आप सबों को केदार घाटी में नमिता का नमस्कार। आज मैं केदार घाटी पहुंच चुकी हूं। जय बाबा भोलेनाथ। और मैं अब यहां से Helipad के लिए यात्रा शुरू कर रही हूं। हम लोग हेलीकॉप्टर के लिए यात्रा करेंगे और हमारे हेलीकॉप्टर का टिकट है तीन बजे शाम में। आपको मैं यहाँ का व्यूज़ दे रही हूँ। ये काफ़ी ऊंचा है phata से। phata पहले आना है और phata आने के बाद वहाँ आप स्टे कीजिए। जी एम वी एन से आप Helipad की टिकट को कटवाइए और वहाँ से दो किलोमीटर ऊपर काफ़ी हाइट पर है ये, और जो जंगल से रास्ता बना हुआ है उसी रास्ते से होते हुए इसको हम सब आगे की ओर बढ़ रहे हैं। हमारा ticket Thumby aviation limited company से बना हुआ है और ये कहने को तो सड़क से दो किलोमीटर ऊपर है, लेकिन ये दो किलोमीटर ऊपर नहीं मुझे लग रहा है, क्योंकि प्लेन में दो किलोमीटर चलना और पहाड़ों पर दो किलोमीटर चलना काफ़ी अलग बात है, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी हाइट है और हाइट के ऊपर ही Helipad बनता है, जिससे कि लोग ऊंची सवारियाँ कर सकें और यहाँ से उड़ान भर सकें। आप यहाँ देखिए, लोग मॉर्निंग से इंतज़ार में लग गए हैं, सब कोई अपनी अपनी बारी के लिए। अब आप समझ सकते हैं कि बाबा केदार के दर्शन के लिए लोग कितने व्याकुल हैं। सब कोई चाह रहा है कि किसी न किसी तरह से हम लोगों का दर्शन उनसे हो जाए। बस अब हम Helipad की तरफ पहुंच रहे हैं और ये देखिए सुंदर चोटी केदार की। केदार घाटी में आप सबों का बहुत बहुत स्वागत। आप सबों को शुभकामनाएं विजयदशमी की और केदारनाथ बाबा की तरफ से आप लोगों को आशीर्वाद। हम लोग अपनी गाड़ी से नीचे उतर गए और अब हम Kedar glow resort by Gauri Shankar resort, contact number दिया हुआ है केदार ग्लो, इसको आप देख सकते हैं। और यहाँ Thumby Aviation private limited का नंबर्स दिया हुआ है, वेबसाइट्स दिया हुआ है और कॉन्टैक्ट्स नंबर दिया हुआ है। ये हेली टैक्सी सर्विसेज है जो केदारनाथ के लिए आपकी यात्रा के लिए आपका सपोर्ट करती है, इसलिए आप इस नंबर पर बुक करके अपनी बुकिंग करके केदारनाथ यात्रा कर सकते हैं। ये गेट्स बने हुए हैं, लोग हेली से उतर के वापस आ रहे हैं और बहुत लोग वेट भी कर रहे हैं। ये इसका ऑफिस है, ये आप देख सकते हैं। ये पूरी ऑफिस बनी हुई है। मैं आपको पूरा व्यूज़ दे रही हूँ ऑफिस का।
ये देख लीजिए आप ऑफिसेज, ये रिजॉर्ट है, इसका रिजॉर्ट भी है, रेस्टोरेंट्स भी है, ऑफिस भी है। और ये आपको सीधे यहाँ से आप देख सकते हैं कि ये कितना खूबसूरत केदार घाटी का केदारनाथ पर्वत दिख रहा है। आप यहाँ से दर्शन कीजिए और अनुभव कीजिए कि आप केदार बाबा से मिल रहे हैं। उसके बाद आप देखिए, मैं आपको दिखा रही हूँ, ये आगे का एरिया है और ये लॉन्ज है, पैसेंजर लॉन्ज। इधर भी कार्स वेटिंग में है। यहाँ पे लॉन्ज बना हुआ है जिस लॉन्ज में लोग वेटिंग कर रहे हैं अपने अपने बारी की, क्योंकि सबों को अपनी अपनी बारी का इंतज़ार है। जिसका टिकट जिस तरह से है उसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पर आगे की ओर बढ़ना है और जाना है। अब मैं थोड़ा और आपको एक्सप्लोर कर रही हूँ, थोड़ा और आगे बढ़ के मैं दिखा रही हूँ ये फ़ोटोज़। ये है आपका नेक्स्ट, ये नेक्स्ट देखिए, ये वैली, ये वैली आप देखिए कितना खूबसूरत दिख रहा है ये वैली। मैंने धीरे धीरे आगे बढ़ रही हूँ और यहाँ से मैं एक बार आपको Helipad भी दिखाऊंगी। अभी जस्ट कुछ हेलीकॉप्टर्स उड़ भी चुके हैं, उन लोगों ने अपनी उड़ान भर ली है, लेकिन आप Helipad देखिए, कुछ देर के बाद यहाँ हेलीकॉप्टर्स आएंगे जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि किस तरह से उड़ान भरी जाती है। ये मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस है लाइफ में, पहली बार मैं बाबा केदारनाथ के द्वार पर हेली टैक्सी से जा रही हूँ। मेरी माताजी की बहुत ही बड़ी इच्छा थी कि वो केदारनाथ बाबा की एक बार दर्शन करें और ईश्वर ने उनकी मनोकामना पूर्ण की। इसके लिए मैं केदारनाथ को बहुत ही धन्यवाद दूंगी। आप ये सब व्यूज़ देख लीजिए, इतना शानदार व्यूज़, लोग इंतज़ार कर रहे हैं, चारों तरफ घाटियाँ और वैली है, लोग इंतज़ार कर रहे हैं हेलीकॉप्टर के आने का। कुछ लोग यहाँ पैसेंजर वेट कर रहे हैं। इसके पहले यहाँ पर लगेज का वेट और पैसेंजर वेट्स किया जाता है, उसके बाद ही आपको Helipad पर चढ़ने की परमिशन को दिया जाता है। आप देख सकते हैं कितना हैवी रश है यहाँ, सब ये लोग लॉन्ज में बैठे हुए हैं, पैसेंजर्स केदारनाथ यात्रा के लिए टिकट्स के के लिए वेट कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि सब लोग केदारनाथ यात्रा के लिए लॉन्ज में वेट कर रहे हैं। लोग सुबह से शाम तक इसी तरह बैठे रहते हैं और अकॉर्डिंग टू नंबर्स वो लोग जाते हैं। नंबर्स मिलना इतना आसान नहीं है। टिकट्स के बाद यहाँ पर ए वेट वेरिफिकेशन होता है, वेट वेरिफिकेशन के बाद फिर आपको नंबर्स मिलता है और उसके नंबर्स के अकॉर्डिंगली ही आपको आने और जाने की सुविधाएं दी जाती हैं। उसके लिए सबसे पहले आपको आके यहाँ पे टिकट मिलने के बाद भी नंबर लगाना है और नंबर लगाने के बाद आपको एंट्री कराने के बाद ये लोग जो आपका नंबर अलॉट करेंगे उसके अकॉर्डिंगली आपको यहाँ से फिर जाना है। फिर नेक्स्ट डे मॉर्निंग में जब या फिर आपको जब वापसी का ट्रिप लेना है तो भी फिर आपको उसी तरह से काम करना है। फिर आपको आके रजिस्ट्रेशन करवाना है काउंटर पर और फिर रजिस्ट्रेशन और नंबर के अकॉर्डिंग ही आपको वहाँ से उड़ान भरने का टाइम मिलेगा। ये नहीं है इजी कि आप बिल्कुल ऐसे आए और रेलवे की तरह ट्रेन रुकी और ट्रेन के ऊपर में आप चढ़ के बैठ गए। इसमें बहुत सारी <clears throat> दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। पूरे समय अकॉर्डिंगली इनके नियम चलनी पड़ती है और ये सही भी है कि इतना रश है कि इनको भी तो बहुत मैनेज करना पड़ता है। बिना मैनेज किए हुए ये सब चलाना बहुत मुश्किल है। लेकिन देखिए बाबा के लिए लोगों को कितना प्यार और सम्मान और स्नेह है कि सब कोई लॉन्ज में पेशेंसली बैठ के इंतज़ार कर रहे हैं कि कब मेरी बारी आएगी और कब हम हेलीकॉप्टर से उड़ के बाबा का दर्शन करने के लिए जाएंगे। ईश्वर की रचना कितनी बेहतरीन और सुंदर है, इसका व्याख्यान करना बड़ा ही मुश्किल है। घंटों से मैं यहीं बैठी हुई हूँ, बादलों को ऊपर चढ़ते देख रही हूँ, नीचे चढ़ते देख रही हूँ, क्योंकि सुबह से ही हम लोगों का टिकट हुआ और टिकट होने के बाद हम लोग यहाँ पर आके अपने जगह को बुक कर लिए और बस हेलीकॉप्टर के इंतज़ार में बैठे हुए हैं कि कब ये हेलीकॉप्टर आएगा और हम लोग यहाँ से उड़ान भरेंगे और उड़ते हुए बाबा की नगरी में चले जाएंगे। बादलों का गुच्छा इस तरह से आकाश में फैला हुआ है, लग रहा है कि सफ़ेद फूलों को किसी ने बड़े अच्छे ढंग से सजा दिया है। इधर Helipad पर देखिए हेली टैक्सी एक खड़ी है और इस तरफ देखिए एक और हेलीकॉप्टर उड़ान भर रही है। इस तरह से सब लगातार बाबा की नगरी में आ रहे हैं और जा रहे हैं। और अब ये देखिए हमारे तरफ का हमारी सवारी आ गई, लेकिन अफसोस है कि हम इसमें नहीं बैठेंगे, सिर्फ हमारी सवारी ही आ रही है। देखिए ये आ गई और मैं आपको अब एकदम पूरा व्यूज़ दिखाऊंगी। ये देखिए क्लोज़अप, ये देखिए लैंड कर रहा है, पायलट ने हेलीकॉप्टर को नीचे लैंड कराया। आप देखिए कितने स्पीड में पूरे पब्लिक दौड़ रहे हैं, दौड़ते दौड़ते सब कोई चढ़ रहे हैं और इसका डायना इतने ज़ोर ज़ोर से हिल रहा है। तब तक ये देखिए दूसरे तरफ से निकलने लगी एक हेलीकॉप्टर और फिर ये देखिए कुछ लोग उतर रहे हैं, कुछ लोग चढ़ रहे हैं। मैं अगर अलग से फिर एक व्यू दिखा रही हूँ पूरे वैलीज का।
और ये तो बेहद ही इंटरेस्टिंग है, इतने नज़दीक से हेली टैक्सी को लैंड करते हुए देखना। Really it's very great. Thanks to Baba Kedar कि उन्होंने मुझे टिकट प्रोवाइड करवाया और जिसकी वजह से मैं उनके दर्शन कर पाऊँगी। आप इसे देखते रहिए और एंजॉय करते रहिए और कमेंट बॉक्स में अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिए। ये देखिए हमारी हेलीकॉप्टर किस तरह से ऊपर उड़ गई और उड़ते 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 देखिए फिर केदार की नगरी में दूर बाबा केदार के दर्शन के लिए इतने लोगों को लेके ओझल हो गई।
जय बाबा केदारनाथ। केदारनाथ में हम सब Helipad पर हेलीकॉप्टर से उतर गए और यहाँ तक हमारी यात्रा समाप्त हो गई। और अब हम आपको बाबा केदार की नगरी का आगे का दृश्य दिखाएंगे। मेरे साथ बने रहिए और मैंने चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। आप सबों को बाबा केदार का नमस्कार, प्रणाम। बोले सब कोई मिलके जय श्री केदारनाथ।